Hello all, welcome all of you to the paathshala. आज हम कुछ interview questions के बारे में जानेंगे जो quality engineer से जनरली पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि कोई भी quality engineer हो या कोई सा भी इंटरव्यू हो, सबसे पहले जो उससे पूछा जाता है वो यही क्वेश्चन होता है कि टेल मी अबाउट योरसेल्फ। तो टेल मी अबाउट योरसेल्फ की आप अच्छे से तैयारी कर लीजिए। उसके अलावा जो क्वेश्चन है वो आज हम डिस्कस करेंगे जो एक quality engineer से पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो Quality control और क्वालिटी एश्योरेंस में डिफरेंस क्या होता है? सबसे पहला क्वेश्चन कहीं भी होते हैं, आप इंटरव्यू आपका कोई भी ले रहा होगा तो यही पूछेगा कि Quality control और एश्योरेंस में क्या अंतर है। तो Quality control जो होता है जनरली दोस्तों वो ऐसा होता है कि जो आप जॉब बन जाता है आपकी मशीन से, मान लीजिए कोई पार्ट प्रोड्यूस हुआ है, अब आप उसे ड्राइंग से या किसी चीज़ से चेक करते हैं तो it is called quality control. आपका ये एक रिएक्टिव मेथड है, ठीक है। इसमें आप पार्ट प्रोड्यूस हो गया, फिर उसके बाद जो आपको ऑब्जर्वेशन आई उसके हिसाब से आप डिसीजन लेते हैं और मशीन में करेक्शन या जो भी है आप करवाते हैं, ठीक है। क्वालिटी एश्योरेंस इसका उल्टा होता है। क्वालिटी एश्योरेंस में आप प्रोसेसेस को इस तरीके से डिज़ाइन करते हैं कि डिफेक्ट को वहीं के वहीं मिनिमाइज़ किया जा सकता है, ठीक है। इसी के अंडर क्वालिटी एश्योरेंस का ही फंक्शन होता है S P C, M S A वगैरह कंडक्ट करना, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो लीस्ट काउंट क्या होता है? तो सबसे पहला क्वेश्चन पूछा जाता है लीस्ट काउंट क्या होता है। लीस्ट काउंट वो एक आप कह सकते हैं मिनिमम वैल्यू होती है जो आपका एक इंस्ट्रूमेंट रीड कर सकता है, ठीक है। तो ये जनरली पूछा जाता है कि जैसे एक माइक्रोमीटर, माइक्रोमीटर का ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन होता है, तो माइक्रोमीटर में जो भी रीडिंग आएगी, जैसे मान लीजिए एक पच्चीस से पचास मिलीमीटर का माइक्रोमीटर है तो पच्चीस पॉइंट ज़ीरो वन पढ़ सकता है, पच्चीस पॉइंट ज़ीरो टू पढ़ सकता है। तो ये इसका लीस्ट काउंट हो गया, या बोल सकते हो कि जो मिनिमम इंस्ट्रूमेंट पढ़ सकता है। जैसे वर्नियर कैलिपर का पॉइंट ज़ीरो टू होता है। इन दो इंस्ट्रूमेंट के तो आपसे जनरली पूछे ही जाएंगे कि लीस्ट काउंट क्या होते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन पे देखते हैं हम। तो जी डी एन टी क्या होता है? जी डी एन टी एक सिंबॉलिक लैंग्वेज है, ये इंजीनियर्स ने आ, करी। जैसे आ, हम हिंदी में बात कर रहे हैं, वैसे इंग्लिश में भी कर सकते हैं। तो प्रॉब्लम ये हो जाती थी कि आ, मान लीजिए आप यहाँ से एक हज़ार किलोमीटर दूर चले जाते हैं तो किसी को हिंदी नहीं आएगा, ठीक है। तो इंजीनियर्स ने एक सिंबॉलिक लैंग्वेज बनाई जो all over the world acceptable है। तो ये ड्राइंग की बात करने का तरीका होता है। एक तो होते हैं डायमेंशन, ड्राइंग में डायमेंशन होंगे, प्लस ये उसके फीचर्स होते हैं जो जी डी एन टी होता है। जैसे स्ट्रेटनेस हो गई या फ्लैटनेस हो गई या सर्कुलरिटी हो गई। जैसे सर्कुलरिटी का मतलब होता है कि वो जॉब कितना सर्कुलर है, ठीक है। कंसेंट्रिसिटी हो गई जैसे, तो कंसेंट्रिसिटी का मतलब होता है कि दो होल आपस में कंसेंट्रिक है या, है या नहीं है, या मतलब सेम एक्सिस शेयर करते हैं या नहीं करते हैं, ठीक है। इस तरीके से रन आउट होता है, पैरेललिज्म होता है, ठीक है।
फिर हम आगे बढ़ते हैं। तो what is M S A and what is gauge R N R, तो ये भी क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है कि एम एस ए क्या होता है। तो एम एस ए का मतलब होता है मेजरमेंट सिस्टम एनालिसिस। इसमें हम मेजरमेंट आपका कितना सिस्टम कितना कैपेबल है ये आ, कोशिश करते हैं जानने के लिए। तो दो तरह के एम एस ए होते हैं जनरली, एट्रीब्यूट एम एस ए होता है, एक होता है वेरिएबल एम एस ए, ठीक है। एट्रीब्यूट का मतलब होता है जो ओके या नॉट ओके, जिसमें दो तरीके का ही वैल्यू होता है, ओके नॉट ओके, इस तरह के जो गेजेस होते हैं उन गेजेस पे किया जाता है। प्लस वेरिएबल जो होता है उसमें रीडिंग्स आपको अवेलेबल होता है, जो कंटिन्यूस डेटा के ऊपर किया जाने वाला होता है उसे हम वेरिएबल एम एस ए करते हैं। तो गेज आर एन आर हम वेरिएबल के केस में निकालते हैं, ठीक है। गेज आर एन आर का मतलब होता है रिप्रोड्यूसिबिलिटी एंड रिपीटेबिलिटी। रिप्रोड्यूसिबिलिटी क्या होता है? रिप्रोड्यूसिबिलिटी होता है कि ऑपरेटर का वेरिएशन कितना है, और रिपीटेबिलिटी का मतलब होता है कि आपका इंस्ट्रूमेंट में वेरिएशन कितना आता है, ठीक है। अब आर एन आर की कुछ लिमिट्स होती है, अगर ज़ीरो से दस परसेंट के बीच में है आर एन आर तो गेज एक्सेप्टेबल कहा जाता है। अगर वो दस से तीस परसेंट के बीच में है तो कंडीशनली एक्सेप्टेबल गेज होता है, और अगर वो तीस परसेंट या तीस परसेंट से ऊपर होता है तो वो नॉट एक्सेप्टेबल मेजरमेंट सिस्टम होता है, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं। तो सी पी, सी पी के क्या होता है या प्रोसेस कैपेबिलिटी रेशियोज क्या होते हैं? तो सी पी का मतलब होता है प्रोसेस कैपेबिलिटी। प्रोसेस कैपेबिलिटी का क्या मतलब होता है? वो ये बताता है कि हाँ, तो हम बोल रहे थे सी सी पी का मतलब होता है कि आपका जो डेटा पॉइंट्स है वो कितना, उसमें स्प्रेड कितना कम या ज़्यादा है, तो जितना कम स्प्रेड होगा उतना अच्छा होता है, ठीक है। सी पी ये बताता है। सी पी के जो होता है वो बताता है कि आपका जो डेटा पॉइंट्स है मीन से किस तरफ शिफ्ट है, जो आपका टॉलरेंस मीन से उससे आपका एक्चुअल मीन कितना शिफ्ट है, ये आपका सी पी के बताता है। तो सी पी सी पी का फॉर्मूला देखते हैं। यू एस एल का मतलब होता है upper specification limit, L S L का मतलब होता है lower specification limit, divide by होता है सिक्स, और सिग्मा का मतलब होता है स्टैंडर्ड डेविएशन, ठीक है। अब सी पी के केस में X minus L S L दो फॉर्मूले दिख रहे हैं, X minus L S L divide by three sigma और सी पी के अपर है U S L minus X divide by three sigma. तो इन दोनों फॉर्मूलों को लगाने के बाद में जो मिनिमम वैल्यू आती है वो उसे हम सी पी के कंसिडर करते हैं। दीजिए एक क्वेश्चन जो जनरली पूछा जाता है, C P greater than C P K के, C P K greater than C P K और C P equal to C P K है। तो जनरली दोस्तों C P greater than C P K होता है, और अगर बहुत ही अच्छा आपका यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन है तो C P equal to C P K हो सकता है, बाकी सी पी के कभी भी सी पी से बड़ा नहीं हो सकता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी काफ़ी पूछा जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एफ एम ई ए क्या होता है और आर पी एन नंबर क्या होता है? एफ एम ई ए का मतलब होता है failure modes and effects analysis, ठीक है। तो एफ एम ई ए का काम होता है कि उन डिफेक्ट्स को जो हो सकते हैं उनको पहले ही एनालिसिस कर लिया जाए, उनके ऑकरेंस के पहले ही, ठीक है। अब ये दो तरीके के होते हैं F M E A, design F M E A होता है, होता है प्रोसेस एफ एम ई ए, ठीक है। डिज़ाइन एफ एम ई ए हम डिज़ाइन डॉक्यूमेंट डिज़ाइन जब बना रहे होते हैं तब की तब कराते हैं, और प्रोसेस एफ एम ई ए जब आपकी प्रोसेस डिज़ाइन हो गई है तो प्रोसेस में आ जाने के बाद उसको डिज़ाइन करते हैं और अपडेट करते हैं time to time depending on customer complaints. अब इसमें आर पी एन नंबर होता है। आर पी एन नंबर का मतलब होता है risk priority number. Risk priority number होता है सीवियरिटी, ऑकरेंस एंड डिटेक्शन का मल्टीप्लिकेशन। अब जिस मान लीजिए आपके पास में चार तरह के फेलियर मोड्स हो सकते हैं, तो उसमें से आर पी एन जिसका सबसे ज़्यादा होता है उसको हम सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी देते हैं, ठीक है। अब सीवियरिटी क्या होती है? सीवियरिटी का मतलब होता है हाउ क्रिटिकल और how dangerous the defect is. मान लीजिए कोई डिफेक्ट है जिसके कारण, जैसे मान लीजिए आपके घर में एक पंखा है, पंखे एक रॉड पे टंगा हुआ है, अगर वो रॉड फेल हो जाती है तो पंखा आपके सर पे गिरेगा, तो how dangerous it is, इससे आपकी लाइफ भी जा सकती है, ठीक है। तो ये होता है क्रिटिकलिटी, ठीक है। ये नंबर हम देते हैं इसे जीरो से टेन के बीच में, ज़ीरो इज़ नॉट डिफिक, एक से दस के बीच में देते हैं, नॉट ज़ीरो, एक से दस के बीच में हम देते हैं। तो वन जो होता है वो आपका नॉट सीवियर होता है और टेन जो होता है आपका हाईली सीवियर होता है, ठीक है। ऑकरेंस का मतलब होता है कि वो जो डिफेक्ट है वो कितनी बार हो रहा है आपकी प्रोसेस में, मतलब आप सौ बार आपके पार्ट्स बना रहे हैं तो उसमें से कितनी बार ऑकर कर रहा है, वो एक बार ऑकर कर रहा है, दो बार ऑकर कर रहा है, तो it is called as occurrence, ठीक है। अब डिटेक्शन, डिटेक्शन क्या होता है? डिटेक्शन का मतलब होता है कि जो डिफेक्ट है वो ऑकर हो चुका है, पर आपका जो एग्जिस्टिंग प्रोसेस है वो उसे कैप्चर कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों I S O nine thousand two thousand fifteen के बारे में पूछा जाता है। I S O nine thousand one two thousand fifteen जो होता है वो होता है quality management system. Quality management system किसी भी इंडस्ट्रीज़ में अप्लाई किया जा सकता है, वो छोटी हो या बड़ी हो। इसका काम ये होता है कंपनी की स्ट्रेंथ को शोकेस करता है कि ये कंपनी जो है वो good quality product consistently by processes बना सकती है, ठीक है। ये कुछ कस्टमर्स के लिए रिक्वायरमेंट भी होता है, जैसे आपको कुछ कंट्रीज़ में आप, आपका प्रोडक्ट सेल करना है तो आपका आईएसओ कंप्लायंस होना या किसी भी स्टैंडर्ड का कंप्लायंस होना ज़रूरी है। जैसे आप किसी भी ऑटोमोबाइल में आपका प्रोडक्ट सेल करना चाहते हैं तो ऑटोमोबाइल के लिए आपको आईआईटीएफ सर्टिफाइड होना ज़रूरी होता है, ठीक है। अब पहले हम पोकायोके की बात करते हैं, इसमें स्लाइड में लिखा नहीं है। पोकायोके का मतलब होता है मिस्टेक प्रूफिंग, मतलब हम इस तरीके से एक जो है फीचर डिज़ाइन करते हैं, हम फिक्चर बनाएंगे या इस तरीके से प्रोसेस बनाएंगे कि जो हमारी गलती है वो गलती से भी ना हो। अगर आप उस प्रोसेस को स्किप करेंगे तभी वो गलती ऑकर हो सकती है। तो आपका प्रोसेस में आप ऐसा कुछ इंड्यूस कर देंगे कि गलती वो होना ही ख़त्म हो जाए, तो उसको हम बोलेंगे पोकायोके, ठीक है। अब हम बात करते हैं Six sigma की। तो Six sigma क्या होता है? Six sigma एक मेथडोलॉजी है, स्टेटिस्टिकल बेस्ड होती है।
इसका काम होता है डिफेक्ट का रिडक्शन करना। ये सबसे पहले बिल स्मिथ ने मोटोरोला में इन्वेंट करी थी। इसका गोल होता है 3.4 डिफेक्ट पर मिलियन अपॉर्चुनिटीज़ तक प्रोसेस को केपल बनाना। ये डीमेक बेस्ड होती है दोस्तों D M A I C define measure analyse improve control. तो Six sigma के बारे में और जानने के लिए मैं ऊपर एक आई बटन में लिंक दूंगा। इसमें हमने अच्छे से हिंदी में पूरा कोर्स करवा रहे हैं हम Six sigma के ऊपर, तो आप जल्दी से जल्दी उसे देख लीजिए और सब्सक्राइब और लाइक करें हमें। तो आज के लिए हमने बस इतना ही देखा। अब हम अगले वीडियो में प्रोडक्शन इंजीनियर से क्या-क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं इस बारे में कुछ डिस्कशन करेंगे। तो थैंक यू. लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिए और कमेंट लिखना बिल्कुल ना भूलें।